पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि एडमिन अपनी पोस्ट पर कैसे कमेंट कर सकता है। उसके बाद हमने ये देखा था कि एक नॉर्मल विजिटर, एक नॉर्मल यूज़र पोस्ट पर कैसे कमेंट कर सकता है और फिर एडमिन उससे कैसे अप्रूव, डिसअप्रूव, एडिट या डिलीट कर सकता है। तो अभी हम देखते हैं कि हम अपनी पोस्ट पर या हम अपने पेज पर कमेंट को कैसे Enable या डिसेबल कर सकते हैं। मान लीजिए मैं अपनी पोस्ट पर कमेंट को डिसेबल करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि कमेंट का ऑप्शन ही प्रोवाइडेड ना हो, या मैं ये चाहता हूँ कि मैं होम पेज पर यहाँ पर नीचे एक कमेंट का ऑप्शन प्रोवाइड करना चाहता हूँ। तो कमेंट को कैसे हम Enable या डिसेबल कर सकते हैं किसी पोस्ट पर या किसी पेज पर, तो वो अभी हम देखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अबाउट अस के पेज पर यहाँ पर नीचे यूज़र को एक कमेंट का ऑप्शन प्रोवाइड करना चाहता हूँ यहाँ पर। तो अगर यहाँ पर आप एज एडमिन लॉगिन है तो यहाँ पर आप डायरेक्टली एडिट पेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह आपका जो अबाउट अस का पेज है वो यहाँ पर एडिट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर डैशबोर्ड में आ जाता हूँ, जहाँ पर मैं pages के अंदर आकर ऑल pages और यहाँ पर मैं अबाउट अस को एडिट कर लेता हूँ, एडिट। और यहाँ पर आ जाने के बाद मैं यहाँ पर पेज सेक्शन में आ जाता हूँ। यहाँ पर ब्लॉक है, दूसरा पेज है। पेज सेक्शन में आकर यहाँ पर मैं डिस्कशन को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं अलाउ कमेंट को Enable कर लेता हूँ, Enable अपडेट। अपनी website में आ जाता हूँ और इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पर अबाउट अस के पेज पर Comments Enable हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पर आप ऑल pages में जाकर यहाँ पर आप क्विक एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ से मैं ऑल pages में आ गया हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस के पेज पर भी एक Comments Enable करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर क्विक एडिट भी कर सकता हूँ। क्विक एडिट, यहाँ पर आप आ जाएं और यहाँ पर आप अलाउ कमेंट्स को Enable कर लें। तो यहाँ पर ये कॉन्टैक्ट अस के पेज पर अलाउ कमेंट्स को Enable कर लेगा। और यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस के पेज में आ जाता हूँ और देख लेता हूँ। तो यहाँ पर ये कॉन्टैक्ट अस के पेज पर भी कमेंट का ऑप्शन Enable हो चुका है। तो हम दो तरह से अपने पेज पर कमेंट को Enable या डिसेबल कर सकते हैं। अगर आपने डिसेबल करना है तो आप इसको ऑन चेक कर लें, क्विक एडिट ऑन चेक। इसके बाद यहाँ पर अबाउट अस, इसको भी अनचेक कर लें, अपडेट, अनचेक, अपडेट। और यहाँ पर मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। ये Enable हो चुका है और यहाँ पर अबाउट अस भी Enable हो चुका होगा और यहाँ पर ये अबाउट अस भी Enable हो चुका है। तो अभी हमने जस्ट ये देखा कि हम अपने pages पर कमेंट को कैसे Enable या डिसेबल कर सकते हैं। अगर आपने किसी पोस्ट पर कोई कमेंट को Enable या डिसेबल करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। आप ऑल पोस्ट में आ जाएं, पोस्ट, ऑल पोस्ट, और जिस पोस्ट पर आपने कमेंट को Enable या डिसेबल करना है तो इसी तरह आप यहाँ पर क्विक एडिट भी कर सकते हैं, या आप पोस्ट को एडिट करके वहाँ से भी आप अलाउ कमेंट्स को डिसेबल कर सकते हैं। मैं अपडेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस पोस्ट के कमेंट्स को डिसेबल कर लिया। मैं इसको अभी चेक कर लेता हूँ, व्यू कर लेता हूँ, नीचे आ जाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कमेंट डिसेबल हो चुका है। जबकि यहाँ पर आप, मैं दूसरी पोस्ट पर आ जाता हूँ, इसको ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर ये कमेंट का ऑप्शन प्रोवाइड करेगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने इसको डिसेबल नहीं किया था। तो अभी हमने ये देखा कि हम अपने pages और पोस्ट पर कमेंट्स को Enable या डिसेबल कर सकते हैं।